नमस्कार में नाम है सौरब और आप देख रहे हैं दिललनटॉप.com आज ये वीडियो एक सवाल से शुरू करते हैं सवाल ये कि क्रिकेट में एक बॉल पर कितने रन बन सकते हैं आप सोचो कि साथ रन बन जाएंगे नो बॉल पर कोई छक्का मार दे और एक रन एक्स्ट्रा का ऐसा ही कुछ और तिकड़ में आप लगाओगे मगर ये सारे कयास गलत हैं जवाब कुछ और है जवाब ये है कि एक गेन पर 286 रन बन सकते हैं चौक गयना पर ऐसा ही हकिकत में हुआ है अब आप सोचो कि कैसा कैसे हो सकता है ऐसा तो कोई नियम भी नहीं कि एक गेन पर सीथे 286 रन मार दिये जाएं मगर सोचल मीडिया पर एक तश्वीर खुब शेयर हो रही है इसमें एक मैच का जिक्र है जिसमें एक बॉल पर 286 रन बन गये थे बात 15 जनुरी 1894 की है मैच हो रहा था वेस्टन ऑस्टेलिया में विक्टोरिया और स्क्रैच 11 के बीच मैदान था बॉन बरी का मैच की पहले ही गेन पर बल्लेबाज ने एक लंबा शॉर्ट मारा और गेन जाकर एक पेड़ पर अटक गई उदर क्रीज पर दोनों बल्लेबाज लगातार दोडते रहे जब तक की गेन को ढूंडा और पेड़ से उतारा जाता वो एक के बाद 1286 रन भाग चुके थे दोनों ने इस दोरान क्रीज के बीच करीब 6 किलोमेटर दूरी कवर कर ली ये पेड़ मैदान की इतम बीचो बीस था और फिल्डिंग टीम ने अमपायर से अपील भी की कि गेन खोई हुई गोशित कर दी जाए ताकि बल्ले बाजो को रन लेने से रोका जा सके मगर अमपायरो ने ये कहकर अपील ठुकरा दी कि गेन पेड़ पर फसी हुई है और दिख रही है इसलिए उसे खोया हुआ कोशित नहीं किया जा सकता आलम ये हुआ कि फिल्डिंग टीम ने किसी को कुलारी लाने के लिए भेजा मगर कोई कुलारी नहीं मिली इसलिए पेड़ भी काटन नहीं जा सका फिर किसी ने घर से राइफल मंगवाई और गेंद पर निशाना लगार गेंद को पेड़ से नीचे गिराया गया वगर जब तक गेंद नीचे गिरी फिल्लिंग साइंट इतनी हताश हो चुकी थी किसी ने गेंद को कैश करने की कोशिश भी नहीं की उतर बैटिंग टीम माने विक्टूरिया के बल्ले बाजों ने 286 रन मना चुके थे और इस टीम ने इतने ही रनों पर अपनी पारी भी गोशित कर दी एक गेंद पर 286 रनों को स्कूर अपने आप में एक रिकॉर्ड है वसे आज के लिहास इस खबर पर भरोसा करना काफी मुश्किल काम है मगर ये नामुम्किन भी नहीं है क्योंकि क्रिकेट के नियमों के मताबिक सीमा लेखा पार करने से पहले और गेंद खोने के मामले में बलने बाश लगाता रन भाग सकते हैं और जहां तक इस मैच की बात है तो क्रिकेट के भरोसे में वेबसाइट ESPN क्रिक इंफो पे एक ब्लॉग छपा है क्रिकेट राइटर माइकल जोन्स का वो लिखते हैं कि इस खबर का इकलोता सोस उस वक्त अंग्रीजी एक बार पॉल मॉल गैजट को मला जाता है उसी के स्पोर्ट स्पेस पर ये अनोखी खबर छपी थी उसके बाद ये इंग्लैन ऑस्ट्रेलिया समेथ अमेरिका के कई अगबारों और पत्रिकाओं में छपी इस रिकॉर्ड तो किसी कैमेरे में कैट नहीं किया जा सका था इसलिए एक गिनीज बुक आफ रिकॉर्ड में भी दर्ज नहीं हो पाया आपको जरूर बताएंगे प्रिकेट के ऐसे ही किस्ते हम आपको लगाता सुनाते रहेंगे आप देखते रहें दिललनटॉप.com अगर ये वीडियो आफ फेस्बुक पर देख रहे हैं तुमारे पेज को लाइक कीजिए और यूट्यूब पर देख रहे हैं तुमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसके रहादी ललन टॉप किया है गूगल प्ले स्टोर पर आ चुकी है उसे डाउनलोड कीजिए और उसके बारे को अपने दोस्तों को भी बताएए शुक्रिया